नमस्कार दोस्तों, सबसे पहले आज की मार्केट की बात करेंगे तो आज हम लोग को निफ्टी फिफ्टी में 200 पॉइंट्स के लगभग का गिरावट देखने को मिलता है और बड़ा रेड फॉर्मेशन कैंडल हम लोग को बनते हुए दिख रहा है और 18,207 के लेवल्स पे निफ्टी फिफ्टी बंद होते हुए दिखा है। पिछले कुछ वीडियोस में हम लोग बात भी किए थे कि मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पे है, यहाँ पे पिवट का रेजिस्टेंस भी है, थोड़ा बहुत हम लोग को सेलिंग प्रेशर देखने को मिल सकता है, कुछ प्रॉफिट बुकिंग आ सकता है। तो इसीलिए अगर प्रॉफिट बुक करना था NIFTYBEES etf की अगर बात करें तो यहाँ पे कुछ हम लोग को प्रॉफिट बुक करना चाहिए था। तो एक बार फिर से अपने मेथड को डिस्कस कर लेते हैं। एक 200 डेज़ की मूविंग एवरेज जो कि सिंपल मूविंग एवरेज है, पिंक लाइन आपको शो कर रहा होगा, और दूसरा हम लोग 20 के मूविंग एवरेज यूज़ करते हैं जो कि आपको ब्लू लाइन शो कर रहा होगा, और तीसरा इंडिकेटर हम लोग पिवट पॉइंट या पिवट लाइन भी यूज़ करते हैं जो कि सपोर्ट या रेजिस्टेंस बताता है। तीनों इंडिकेटर्स आप लोग जीरोधा या ट्रेडिंग व्यू के चार्ट पे लगा सकते हैं। तो किसी भी स्टॉक या ईटीएफ में दोस्तों हम लोग फर्स्ट एंट्री बनाते हैं जब प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में चले तो पहला एंट्री ले लीजिए, और जैसे ही प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे आता है तो नीचे का पिवट देखे, जिस पिवट पे अच्छा सपोर्ट दिखे वहाँ पे और भी क्वांटिटी ऐड ऑन करना चाहिए। निफ्टी फिफ्टी दोस्तों हम लोग को 15,800 के लेवल्स पे दो बार आते हुए दिखा था। इन दोनों लेवल्स पे हम लोग NIFTYBEES etf को बाई करने के लिए बोले और उसके बाद 15,000 के लेवल्स को भी टच किया, यहाँ पे पिवट का अच्छा सपोर्ट दिखा, फिर हम लोग NIFTYBEES etf को और एड ऑन करने के लिए बोले थे। उसके बाद अच्छा एंट्री आप लोग को मिला होगा और फिर प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर गया और यहाँ पे हम लोग कुछ प्रॉफिट बुकिंग करने के लिए बोले थे कि शॉर्ट टर्म के इन्वेस्टर हैं तो कुछ यहाँ पे ज़रूर से प्रॉफिट बुक कर ले। मान लीजिए 10 ETF आपके पास है तो 3-4 ETF ज़रूर से प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए था, हम लोग को कम्प्लीटली एग्जिट नहीं करना है। 100 ETF है तो 30-40 ETF ज़रूर से यहाँ पे प्रॉफिट बुक करना चाहिए। उसके बाद अभी फ़िलहाल हम लोग NIFTYBEES etf की अगर बात करते हैं तो अभी हम लोग को फ़िलहाल कोई एंट्री नहीं बनाना है, लगातार गिरावट का दौर चल रहा है तो यहाँ से और भी ब्रेकआउट नीचे की तरफ होने की पॉसिबिलिटी है और नीचे लोअर पिवट्स तक आते हुए दिख सकता है, 17,654 तक भी आते हुए दिख सकता है। तो इसलिए थोड़ा बहुत अभी वेट करना है निफ्टी फिफ्टी में बाई करने के लिए। तो NIFTYBEES etf को अभी हम लोग कोई बाइंग इनिशिएट इसमें नहीं करेंगे। और एक और स्टॉक, बहुत ही शानदार स्टॉक पॉलीप्लेक्स की हम लोग बात कर रहे हैं, लगातार गिरावट इसमें भी होते हुए चल रहा है और इसमें प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चल रहा था, तो हम लोग को इस क्रम में कुछ प्रॉफिट बुक करना चाहिए था। उसके बाद लगातार हम लोग को पॉलीप्लेक्स में भी सेलिंग देखने को मिलता है। प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में था और ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट नीचे की तरफ देखने को मिला। तो ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट दोस्तों जिधर भी होता है बहुत ही पावरफुल मोमेंटम के साथ होता है, तो नीचे की तरफ होता है और बड़ा फॉल होते हुए दिख रहा है। यहाँ पे हम लोग बाई करने के लिए बोले थे 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में भी, और जब बहुत नीचे आया था तो इस लेवल पे भी हम लोग पॉलीप्लेक्स बाई करने के लिए बोले थे। उसके बाद भी हमारा एनालिसिस थोड़ा बहुत गलत साबित होता है और भी हम लोग को नीचे की तरफ गिरावट होते हुए पॉलीप्लेक्स में दिख रहा है, तो थोड़ा बहुत इसमें आपका निगेटिव चल रहा होगा, उससे डरना नहीं है, क्वालिटी स्टॉक है। और भी हम लोग एवरेज करेंगे इस लेवल्स पे, अगर इस पिवट पे अच्छा सपोर्ट दिखता है, 1600 के पिवट पे भी फिलहाल चल रहा है, तो यहाँ पे अगर सपोर्ट मिलेगा अच्छा तब हम लोग बाई करेंगे, नहीं तो 1404 वाले पिवट पे और एवरेजिंग करेंगे।
तो पॉलीप्लेक्स में अगर ऊपर के प्राइस पे फंसे हुए हैं तो तुरंत से इसमें बाई नहीं करना है, एवरेज नहीं करना है। अभी वेट करें सपोर्ट का, सपोर्ट मिलेगा तो और भी क्वांटिटी ऐड ऑन कर लीजिएगा, एवरेज आउट जरूर करना है। मेन पर्पस यही हम लोग को रखना है, किसी तरह एवरेज प्राइस को नीचे लाना है और लॉन्ग टर्म तक होल्ड करना है कोई भी क्वालिटी स्टॉक्स में। तुरंत से आपको बेनिफिट नहीं मिलता है, इन्वेस्टमेंट करते हैं तो लॉन्ग टर्म के लिए ही करना चाहिए। तो यहाँ पे हम लोग नीचे के पिवट पे और भी क्वांटिटी ऐड ऑन करेंगे। अगर इस पिवट पे सपोर्ट दिखेगा तब बाई करेंगे, नहीं तो 1406 वाले पिवट पे ही बाई करना पसंद करेंगे। और पॉलीप्लेक्स की अगर रिसेंट शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करते हैं तो प्रमोटर्स के पास करीब 50.97 परसेंट का होल्डिंग है, जो कि हर क्वार्टर में फिक्स है। बहुत ही अच्छी बात है, प्रमोटर्स ने अपना स्टेक बरकरार रखा है। वहीं अगर एफ की बात करें तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे एफ ने इसमें बाइंग किया है। ऐसे मार्केट में हम लोग को बिकवाली चलते हुए दिखा था एफ का, लेकिन पॉलीप्लेक्स में हम लोग देख सकते हैं 14.81 परसेंट का होल्डिंग अभी हो चुका है। क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे एफ ने स्टेक इंक्रीज किया है, जो कि बहुत ही अच्छी साइन है। वहीं अगर डी की बात करें तो डी ने कुछ स्टेक कम किया है पिछले क्वार्टर की तुलना में, और डी के पास अभी 3.02 परसेंट का होल्डिंग है। डी ने कुछ इसमें प्रॉफिट बुकिंग किया है। पॉलीप्लेक्स ने भी बहुत ही शानदार रिटर्न निकाल करके दिया था। वहीं अगर पब्लिक की होल्डिंग की बात करें तो पब्लिक की होल्डिंग करीब 31.21 परसेंट का है, तो 17-18 परसेंट का होल्डिंग हम लोग को देखने को मिल रहा है। एफ I I T I का थोड़ा आप लोग को कम लग सकता है, लेकिन एक स्मॉल कैप कंपनी में 17 परसेंट का होल्डिंग बहुत ही अच्छा माना जाता है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न भी बहुत ही अच्छा है पॉलीप्लेक्स का। और नेक्स्ट स्टॉक के बारे में बात करेंगे मैक्सहेल्थकेयर के बारे में। बहुत ही शानदार हेल्थ केयर सेगमेंट से जुड़ा हुआ कंपनी है और इसमें भी लगातार हम लोग को गिरावट होते हुए दिख रहा है। पिछले कुछ समय से साइडवेज मोमेंटम चलते हुए दिखा। पहले तो बहुत ही मल्टी बैगर रिटर्न हम लोग को निकाल करके मैक्सहेल्थकेयर ने पिछले एक डेढ़ साल में दिया है, और अभी फिलहाल की बात करें तो प्राइस साइडवेज हम लोग को चलते हुए दिख रहा है। तो अगर maxhealthcare में आपको कुछ बाइंग करना है तो थोड़ा बहुत वेट कर सकते हैं इस लेवल का ब्रेकआउट का। तो maxhealthcare में दोस्तों 450 के करीब में रेजिस्टेंस है, तो इस रेजिस्टेंस को अगर ब्रेक करेगा ऊपर की तरफ तब हम लोग बाई करेंगे, नहीं तो 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में आने दीजिए तो अच्छा एंट्री आप लोग को मिलेगा। बहुत ही शानदार रिटर्न निकाल करके दिया है पास्ट में। तो वीकली चार्ट पे भी प्राइस 200 डेज की मूविंग एवरेज से बहुत ही ऊपर चल रहा होगा। ऐसे बहुत ही ज़्यादा पुराना लिस्टिंग नहीं है दोस्तों, इसलिए इसमें 200 डेज का मूविंग एवरेज आपको नहीं दिख रहा होगा वीकली चार्ट पे। सिर्फ हम लोग 20 का मूविंग एवरेज ही देख सकते हैं। तो अभी फिलहाल हम लोग को साइडवेज मोमेंटम चलते हुए दिख रहा है और इस रेजिस्टेंस लाइन पे है, करीब 450 पे रेजिस्टेंस है, पहले भी मिल चुका है। तो अगर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट होगा तब हम लोग को नया हायर हाइज इसमें देखने को मिलेगा, नहीं तो फिर से नीचे आते हुए maxhealthcare में दिख सकता है। तो थोड़ा बहुत वेट एंड वॉच करें, ब्रेकआउट का वेट करें, नहीं तो 200 डेज का मूविंग एवरेज के करीब में आएगा तो अच्छा बाई बनेगा maxhealthcare में। तब तक इसको वॉच लिस्ट में ही रखना है, अभी फिलहाल इसमें हम लोग को कोई बाइंग इनिशिएट नहीं करना है। और अगर फाइनेंशियल्स की बात करें maxhealthcare में तो बहुत ही शानदार हम लोग को फाइनेंशियल्स होते हुए दिख रहा है। 2019 से कंपनी का रेवेन्यू एक साल हम लोग को डिक्रीज होते हुए दिखा था, लेकिन उसके बाद से हम लोग को लगातार जंप रेवेन्यू में होते हुए दिख रहा है। 1110 करोड़ का जहां रेवेन्यू हम लोग को देखने को मिला था 2020 में, जो कि बढ़ के हो चुका है 4060 करोड़ का। तो स्टीप हम लोग को इंक्रीज देखने को मिल रहा है रेवेन्यू।
और प्रॉफिट दोनों में, प्रॉफिट जहां 60 करोड़ का था 2020 में, वो बढ़ के हो चुका है 610 करोड़ का। तो बहुत ही शानदार फाइनेंशियल्स है दोस्तों मैक्सहेल्थकेयर का। बोरोइंग्स भी बहुत ही कम है। वहीं अगर maxhealthcareshare की रिजर्व्स की बात करते हैं तो 5948 करोड़ का रिजर्व हम लोग को देखने को मिल रहा है सितंबर 2022 के क्वार्टर में, जो कि पिछले क्वार्टर की तुलना में बहुत ही हम लोग को इंक्रीज होते हुए दिख रहा है। तो रिजर्व में अच्छा खासा बढ़ोतरी होते हुए पिछले कुछ क्वार्टर्स में हम लोग को दिख रहा है। वहीं अगर बोरोइंग्स की बात करें तो मात्र 769 करोड़ का बोरोइंग्स है, तो as compare to reserve borrowings बहुत ही कम है दोस्तों। तो वर्चुअली हम लोग डेट फ्री स्टॉक इसको बोल सकते हैं, आराम से इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं आप लोग लॉन्ग टर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से। और maxhealthcareshare के शेयर होल्डिंग पैटर्न की बात करते हैं तो प्रमोटर्स के पास करीब 23.80% का होल्डिंग है। पिछले क्वार्टर की तुलना में प्रमोटर्स ने अपना स्टेक बहुत ही ज़्यादा कम कर दिया है, करीब करीब हाफ कर दिया है प्रमोटर्स ने। तो बल्क डील के थ्रू हम लोग को प्रमोटर्स का स्टेक कम होते हुए दिख रहा है। लेकिन एफ आई आईज ने लगातार खरीदारी करते हुए हम लोग को दिखे हैं। पिछले क्वार्टर की तुलना में ही स्टेक हम लोग को बढ़ते हुए दिखा था और इस क्वार्टर में हम लोग को और भी ज़्यादा खरीदारी होते हुए एफ आई आईज के द्वारा दिखा है। फिलहाल एफ आई आईज का होल्डिंग 49.27% का है, जो कि बहुत ही ज़्यादा है। वहीं अगर डी आई आईज की बात करें तो डी आई आईज ने भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे maxhealthcareshare में दोस्तों खरीदारी किया है। तो बहुत ही शानदार कंपनी है, बहुत ही अच्छा रिटर्न भी निकाल करके दिया है, जिसके कारण एफ आई आई डी आई का होल्डिंग बहुत ही ज़्यादा हम लोग को देखने को मिल रहा है। वहीं अगर डी आई की होल्डिंग की बात करें तो 21.16% का होल्डिंग है, तो 70% के करीब का होल्डिंग हम लोग को एफ आई आई डी आई का देखने को मिला है, जो कि बहुत ही ज़्यादा अपने आप में खास है। वहीं अगर पब्लिक की बात करें तो 5.76% का होल्डिंग पब्लिक के पास है। तो शेयर होल्डिंग पैटर्न बहुत ही शानदार है maxhealthcareshare का, बेझिझक इसमें आपको इन्वेस्टमेंट करना चाहिए लॉन्ग टर्म के पॉइंट ऑफ व्यू से। और हम लोग बात करेंगे दोस्तों Pharmabees etf के बारे में। लगातार इसमें साइडवेज मोमेंटम हम लोग को चलते हुए दिख रहा है। निफ्टी फार्मा इंडाइसेस की अगर बात करें तो पहले तो हम लोग को बहुत ही ज़्यादा इसमें गिरावट होते हुए भी दिखा था। प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे चल रहा था। निफ्टी फार्मा की अगर बात करें तो Pharmabees etf इस पे बेस्ड है, तो इस लेवल पे हम लोग बाई करने के लिए बोले थे जब प्राइस 200 डेज के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे चल रहा था। तो जैसे ही 20 का मूविंग एवरेज को क्रॉस किया था हम लोग बाई करने के लिए बोले थे Pharmabees etf में। उसके बाद 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में जाता है और बहुत ही ज़्यादा साइडवेज मोमेंटम अभी फिलहाल चलते हुए दिख रहा है। कोई अभी हम लोग को क्लियर पैटर्न नहीं देखने को मिल रहा है किस डायरेक्शन में निफ्टी फार्मा अभी जाने वाला है। लेकिन अभी फिलहाल की बात करें तो 200 डेज के मूविंग एवरेज के करीब में आ चुका है और बढ़िया हम लोग को आज ग्रीन कैंडल बनते हुए दिखा था। पिछले दो दिन से हैमर कैंडल बन रहा था जो कि बुलिश साइन है और इस पिवट पे अच्छा सपोर्ट हम लोग को दिख रहा है। तो इसी कैंडल में आपको कुछ क्वांटिटी अगर Pharmabees etf बाई करना था तो आज कर सकते थे। अगर अभी तक फिलहाल बाई नहीं किए हैं, कुछ एवरेज करना चाहते हैं तो एक बढ़िया सा ग्रीन कैंडल 0.5% से लेकर के 1% का भी देखने को मिलता है, तो ज़रूर से Pharmabees etf में आपका इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। बहुत ही अच्छा लोकेशन है, पहले यहाँ पे इन्वेस्टमेंट कर ले। अगर यहाँ से 20 का मूविंग एवरेज ऊपर की तरफ इंक्लाइंड हो जाता है, 45 डिग्री का एंगल बना करके ऊपर जाता है तो अच्छा मोमेंटम देखने को मिलेगा, नहीं तो यहाँ से फिर से हम लोग को नीचे आते हुए दिख सकता है।
और लोअर पिवट तक Pharmabees etf आएगा। तो इसलिए 200 डेज़ के मूविंग एवरेज के करीब में पहला इन्वेस्टमेंट हम लोग जरूर कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे डायरेक्शन फिक्स नहीं होता है किस डायरेक्शन में मार्केट मूव करेगा। तो Pharmabees etf में पहला इन्वेस्टमेंट जरूर से यहाँ पे हम लोग को करना चाहिए। और आज के आखिरी हम लोग ETF की बात करेंगे। ITBEES etf में भी कुछ आप लोग इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। लगातार गिरावट IT sector में होते हुए दिख रहा था, अमेरिकन मार्केट में भी लगातार गिरावट हो रहा था, नैस्डैक में हम लोग को गिरावट देखते हुए मिला था। तो NIFTYBEES etf में भी हम लोग को गिरावट होते हुए दिखा और ITBEES etf में भी हम लोग को गिरावट होते हुए दिखा है। फिलहाल की बात करें तो प्राइस 200 डेज़ के मूविंग एवरेज से बहुत ही नीचे चल रहा था ITBEES में, तो इन दो लेवल्स पे हम लोग को अच्छा सपोर्ट दिखा था, तो ITBEES etf को हम लोग बाई करने के लिए बोले थे। दोनों ETF हम लोग बाई करते हैं, नैम इंडिया का ही प्रोडक्ट है, तो नैम इंडिया ही बहुत ही ज़्यादा लिक्विडिटी प्रोवाइड करता है, इसलिए हम लोग उसी का प्रोडक्ट को रिकमेंड करते हैं। तो ITBEES etf में यहाँ पे अच्छा सपोर्ट दिख रहा है। पिछले दिन हैमर कैंडल दिखा था, आज हम लोग को बेरिश कैंडल दिखा, इसलिए हम लोग को थोड़ा बहुत वेट करना पड़ेगा। एक दो परसेंट का बढ़िया सा ग्रीन कैंडल अगर मिलता है इस लेवल पे तो इस पिवट को होल्ड करेगा और हम लोग यहाँ पे कुछ बाई कर सकते हैं। अगर इस पिवट को होल्ड नहीं करता है तो फिर से हम लोग को नीचे वाले पिवट पे आते हुए दिखेगा। तो अगर एक बढ़िया सा एक दो परसेंट का कैंडल मिल जाता है दोस्तों तो यहाँ पे कुछ एवरेज कर सकते हैं। अगर नीचे के प्राइस पे ऑलरेडी ITBEES ETF को बाई किए हैं तो यहाँ पे इग्नोर कर सकते हैं, लेकिन फर्स्ट एंट्री या ऊपर के बहुत ही ज़्यादा प्राइस पे फंसे हुए हैं तो यहाँ पे ITBEES ETF को और भी खरीदारी कर सकते हैं, कुछ एवरेजिंग कर सकते हैं। तो ITBEES ETF में भी अच्छा लोकेशन है, आप लोग बाई कर सकते हैं। तो होप आप लोग को वीडियो अच्छा लगता होगा, टेक्निकल एनालिसिस समझ में आता होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।